Good morning students, welcome to the online classes from Martin's Children Academy. Today I'll teach you a new poem Outside My Window. Means मेरे खिड़की के बाहर। यहाँ पे एक मैगपाई है और एक स्क्विरल है। मैगपाई मीन्स नीलकंठ पक्षी और स्क्विरल मीन्स गिलहरी। तो magpie and squirrel are two of a kind. तो दोनों मतलब अलग अलग प्रकार की हैं। बोथ गो फॉर्गिंग मीन्स दोनों जो हैं वो भोजन के लिए घूम रहे हैं। To seek and to find means दोनों ढूंढ रहे हैं और खोज रहे हैं। मीन्स दोनों भोजन के लिए घूम रहे हैं और ढूंढ रहे हैं, खोज रहे हैं। मैगपाई लव्स बेरीज और मैगपाई जो है नीलकंठ पक्षी है, उसे बेरीज बहुत पसंद है। बेरीज मीन्स जामुन बहुत पसंद है। और स्क्विरल फेवर्स नट्स और जो स्क्विरल है तो उसको क्या पसंद है? फेवर मीन्स पसंद, तो उसे नट्स पसंद है। मीन्स जो कड़े छिलके वाला फल होता है वो पसंद है। बोथ लाइक लिटिल बग्स, लेकिन दोनों में एक चीज़ कॉमन है, वो क्या है? दोनों को बग्स बहुत पसंद है। और बग्स मीन्स होता है खटमल, तो दोनों को खटमल पसंद है। वो कैसा खटमल पसंद है? प्लक्ड रिगलिंग फ्रॉम रट्स रस्ट। तो दोनों को कैसा खटमल पसंद है कि र, कि जो मतलब अब पहिया चलने की जो लकीर होती है उसमें तो खटमल दब क्या होता है, छटपट छटपटाता हुआ, वैसा खटमल पसंद है। मीन्स रिगलिंग मीन्स छटपटाना और रस्ट मीन्स पहिया चलने की लकीर। तो पहिया की चलने की लकीर है, उसमें जो गाड़ी चल रही है तो उसी में शायद वो, वो खटमल है दब गया है, तो वैसा छटपटा रहा है, तो वैसा ही खटमल उन दोनों को बहुत पसंद है। नाइदर केयर्स टू शेयर, और दोनों में से कोई भी जो है वो एक दूसरे के साथ वो बांटना नहीं चाहता। उनको कोई चिंता नहीं कि हमको एक दूसरे के साथ बांट के मिलकर खाना है, उन्हें इसकी कोई चिंता नहीं है। So they fight all day, इसलिए वो पूरे दिन झगड़ते हैं। Arguing and squabbling, arguing means होता है तर्क करना और स्क्वैबलिंग मीन्स भी वही मीनिंग होता है तर्क करना। आर्ग्यूइंग और स्क्वैबलिंग मतलब सेम मीनिंग है दोनों का, तर्क करना। तो दोनों आपस में झगड़ते ही रहते हैं। Each wants her own way, तो उसमें से हर एक जो दोनों है वो अपना ही रास्ता है, मतलब सोचते हैं कि मेरी वाली ही हो। मैगपाई शाउट्स लाउडली, और जो नीलकंठ पक्षी है वो ज़ोरों से चिल्लाता है, चिल्लाती है, hey don't take my snack. Snack means हल्का भोजन, तो ये मेरा भोजन तुम मत लो। तो ये स्क्विरल गिलहरी पर चिल्लाती है कि मेरा भोजन मत लो। और यहाँ जो गिलहरी है वो वो क्या कहती है कि हे इट्स माय गार्डन, ये मेरा बगीचा है।
तो ये मेरा बागीचा है। फिर स्क्विरल जो है वो दोबारा मतलब लौट कर क्या बोलती है कि ये मेरा बागीचा है और वो भी चिल्लाती है। हॉलर्स मीन्स चिल्लाना, शाउट मीन्स भी चिल्लाना होता है, हॉलर मीन्स भी चिल्लाना होता है। तो वो भी चिल्लाती है कि ये मेरा बागीचा है, तो मतलब तुम भी यहाँ से मत लो, ये मेरा बागीचा है। तो next part of the poem I will teach you in the next video. Thank you.